सो और गाइस क्या हाल है? स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर और एक और गेम प्ले वीडियो में, वो भी जीटीए की। खैर गाइस आज थोड़ी एंट्री अजीब तरीके से लिया मैंने, क्योंकि प्लेन के अंदर बिल्कुल भी सीट्स नहीं थी तो मैं ऊपर चढ़ गया। खैर गाइस मैं ये सोच रहा था कि मैं ऊपर चढ़ गया, कहीं मेरी जान को कोई खतरा तो नहीं है ना, लेकिन फिर मैंने सोचा कि कोई बात नहीं यार, यहाँ से स्काई डाइविंग करके नीचे जाएंगे। और अब मेरे को लगता है स्काई डाइविंग का टाइम आ चुका है, तो फाइनली कूदते हैं यहाँ पर। अरे भाई थोड़ा सा लेट हो गया गाइस, मैं मेरे को पैराशूट पहले खोलना पड़ेगा मतलब। यार गाइस आप लोग जल्दी से लाइक कर दो यार, ताकि ये जो मेरी प्लेन से लैंडिंग हो रही है परफेक्ट हो जाए, वरना बहुत बड़ी दिक्कत हो जाएगी।
अरे दांत और मुंह दोनों टूट जाएंगे।
दांत मुंह और पता नहीं क्या क्या टूट जाएगा यार। गाइस आप लाइक कर दो बस। खैर जल्दी से आगे जाता हूँ। खैर गाइस फाइनली लैंड होने वाला हूँ, वो भी पहाड़ी के ऊपर, कम से कम पानी के ऊपर लैंड नहीं। अरे भाई साहब ये क्या था?
अरे देखो तो इसको कैसे मुंह के बल गिरा, इसकी तो वीडियो बनानी बनती है।
ओ तू मेरी वीडियो वीडियो कैसे बना रहा? अरे भाई साहब इसी ने मेरे को घूसा मार दिया। गाइस क्या ही लेवल का सीन है।
चार साल तक कराटे सीखा मैंने, ठीक है ना। ये ले।
अरे भाई गाइस ये बुढ़ा तो भाई बहुत बुरे तरीके से लड़ रहा है, इसको तो मारना ही पड़ेगा यार। लगता है फाइनली मर गया ये। भाई साहब कैसे कैसे लोग मिल जाते हैं गाइस।
अरे ये क्या max भाई, सुबह सुबह ही एक बुढ़ा पीट दिया आपने तो।
ओ बुढ़ा का पीट दिया, पागल, ऐसी हरकतें करते हैं क्या बूढ़े लोग?
अरे और नहीं तो क्या, बूढ़े लोगों का काम ये होता है बैठ करके बस ताने मारना।
लेकिन मेरे दादाजी तो बहुत ज्यादा अच्छे हैं, वो जब भी मेरे साथ आते हैं तो बहुत ज्यादा खेलते हैं।
हाँ खैर तेरे दादाजी को कौन नहीं जानता। यहाँ पर गाइस हम लोग आ चुके हैं। खैर आप लोग सोच रहे होंगे वैसे कि मैं यहाँ पर क्यों आया हूँ, तो फिर गाइस आपको मैं एक बार ये कहानी शुरू से बताता हूँ। आज सुबह सुबह जब मैं आयरन मैन के पास पहुंचा तो मैंने देखा कि उसके पास डॉक्टर बैनर भी आ रखा है।
और बताओ max, कैसे हो तुम?
अरे आयरन मैन, तो तुमने मुझे इनसे मिलने के लिए बुलवाया था क्या?
अरे हाँ यार max, कैसे हो तुम? काफी दिनों बाद दिखे हो।
अरे हाँ डॉक्टर बैनर, काफी दिनों बाद। खैर आपके हल्क वाले वर्जन से तो मैं मिलता ही रहता हूँ रोज रोज।
अरे हाँ max, मेरी बात सुनो, हल्क वाले वर्जन से याद आया, मैंने डॉक्टर बैनर के साथ मिलकर के एक ऐसा डिवाइस बनाया है जिसका इस्तेमाल करके हम लोग डॉक्टर बैनर और हल्क इन दोनों का दिमाग एक कर सकते हैं। मतलब कि डॉक्टर बैनर जब हल्क बनेंगे तब भी वो डॉक्टर बैनर ही रहेंगे, ना कि वो हल्क बनेंगे।
अरे भाई साहब ये तो खतरनाक ही डिवाइस है ये, लेकिन है कहाँ पर?
दरअसल वो मेरे घर पे ही रखा रह गया, एक्चुअली मैं भूल गया था उसे। और ऊपर से दूसरी बात ये कि मैं हल्क भी नहीं बन रखा था और मेरे पास जो गाड़ी है वो बहुत छोटी है, तो मैंने सोचा कि क्यों ना बिना हल्क बने ही चले जाऊं, क्योंकि अगर मैं हल्क बन जाता तो मैं उस गाड़ी में फिट नहीं होता।
अरे खैर समझ गए तुम बिना हल्क बने यहाँ पर क्यों आए हो।
वैसे एक और बात बतानी थी तुम्हें max, मैंने तो तुम्हें ये खैर बता ही रखा है कि मैं एक इंजीनियर हूँ और एक मैकेनिक भी, लेकिन मेरे को लोगों के शरीर के बारे में कुछ भी नहीं पता, मतलब कि मैं एक डॉक्टर नहीं हूँ। लेकिन जैसे कि तुम जानते ही हो कि डॉक्टर बैनर के नाम में ही डॉक्टर है और इनके पास बायोलॉजी की भी डिग्री है, वो भी पीएचडी।
अरे भाई साहब डॉक्टर बैनर तो कुछ ज्यादा ही पढ़ा हुआ लिख रहा है गाइस। खैर इतनी सारी डिग्रियों के बारे में मेरे को तो पता नहीं, लेकिन मेरे को इतना पता है कि ज़ॉम्बी वायरस का एंटीडोट डॉक्टर बैनर जरूर बनाएंगे।
मैं उसी काम के लिए तो यहाँ पर आया हूँ यार max, मेरे को बस ज़ॉम्बी वायरस का एक बार एंटीडोट बनाना है।
खैर max, तुम एक काम करो, ये जो पीछे ज़ॉम्बीज खड़े हैं इनके जैसा अगर तुम्हें और कोई भी ज़ॉम्बी दिखता है तो उसको मार करके उसके खून का सैंपल जरूर लेके आना, ताकि मैं उसके ऊपर और अच्छे से रिसर्च कर सकूं, ताकि मेरे को ये पता रहे कि ये वायरस आखिर कितना ज्यादा इवॉल्व हुआ है।
इवॉल्व का क्या मतलब होता है?
अरे क्या max भाई, जैसे कि कोविड नाइनटीन के साथ हुआ था, पहले वो कोरोना था, उसके बाद वो ओमिक्रॉन हो गया, फिर वो डेल्टा भी हो गया, पता नहीं क्या क्या।
अच्छा अच्छा, जैसे एंड्रॉइड के अपडेट आते हैं।
हाँ हाँ बिल्कुल वैसे ही, एंड्रॉइड या फिर आईओएस के अपडेट जैसे,
या फिर विंडोज का अपडेट भी कह सकती हूँ।
अरे हाँ ठीक है, मैं समझ गया, मतलब अपडेट हो जाना, वायरस भी अपने आप अपडेट होते रहते हैं गाइस, बताओ। खैर समझ गया ये क्या करना है मेरे को।
खैर इतनी समझदारी तुम लोगों के लिए कहीं भारी ना पड़ जाए।
एक सेकंड, पेनीवाइज, इसी बंदे की वजह से यहाँ पर पूरे में गाइस ज़ॉम्बी वायरस फैला हुआ है।
कितने दिनों बाद मिला हूँ तुम सारे लोगों से, तुम लोगों की याद मुझे बहुत ज्यादा आई, इसलिए मैंने एक प्लान बनाया है।
एक मिनट, तुमने क्या प्लान बना लिया?
वो तो मैं तुम्हें नहीं बताने वाला, क्योंकि अगर तुम्हें बता दिया तो मेरा प्लान फेल हो जाएगा, क्योंकि तुम लोग हमेशा मेरे प्लान के बीच में अपनी नाक अड़ा देते हो।
अरे पर नाक तो तुम्हारी लाल हो रखी है, तुम हमसे ज्यादा नाक अड़ाते हो।
हाँ इससे तो ये साफ पता चलता है।
तुम लोग अपना मुंह बंद रखो, मेरी नाक का लाल रंग मेरे मेकअप का हिस्सा है।
अरे नहीं, असलियत में तुम रहते हो गटर के अंदर, और गटर के अंदर की बदबू सूंघ सूंघ के तुम्हारी नाक लाल हो चुकी है।
हाँ ये बात तो बिल्कुल सही बोली तुमने यार shinchan.
अरे लेकिन तुम्हारे प्लान का हम लोगों से क्या लेना देना है जो तुम यहाँ पर आए हो?
अरे वही तो यार आयरन मैन, मैं तो कह रहा हूँ इसे मार के भगा देते हैं यहाँ से, एकदम बुरे तरीके से पीट देते हैं।
हाँ, तुम पीटोगे मुझे बुरे तरीके से, मैं तो चला।
एक सेकंड, ये क्या सीन है? डॉक्टर बैनर कहाँ चले गए और ये धुआं क्या आ रहा है?
अरे ये क्या लगता है वो डॉक्टर बैनर को अपने साथ ले गया।
हाँ, अब हम लोग एंटीडोट कैसे बताएंगे max भाई?
अरे अब तो हमारी ऐसी की तैसी हो गई।
अरे भाई साहब ये क्या सीन हो गया गाइस, वो डॉक्टर बैनर को साथ में ले गया। अब हम करें क्या आयरन मैन?
देखो max, कुछ भी हो जाए हमें हार नहीं माननी, हम डॉक्टर बैनर को जैसे के तैसे लेकर के आएंगे अपने साथ में, चाहे कुछ भी हो जाए। बस दिक्कत यही है कि अगर उन्होंने डॉक्टर बैनर को कुछ कर दिया तो हम एंटीडोट नहीं बना पाएंगे।
अरे यार पर कोई तो तरीका होगा तुम्हारे पास आयरन मैन जिससे हम उनकी लोकेशन निकाल सकते हैं।
अरे हाँ, तुमने बिल्कुल सही याद दिलाया यार max. एक काम करते हैं, हम जल्दी से उनकी लोकेशन निकालते हैं और फिर वहां पर जा करके तुम उन्हें बचा के ले आना, ताकि हम लोग एंटीडोट भी बना सके।
खैर ये हुई ना बात, जल्दी से निकालते हैं चलो।
एक्सक्यूज मी, क्या हमें आपका लैपटॉप मिल सकता है थोड़ी देर के लिए यूज करने के लिए?
अरे हाँ जी सर, आप बिल्कुल ले सकते हैं।
आपका शुक्रिया। सबसे पहले तो मेरे को यहाँ पर लोकेशन डालनी पड़ेगी उनकी।
अरे आयरन मैन थोड़ा जल्दी करो यार, जो भी कर रहे हो। वो बहुत दूर अगर लेके चले गए ना यार उसको, तो वो उसे हल्क बना देंगे जहां तक मुझे लग रहा है। और हल्क बनाने के बाद मेरे को ऐसा क्यों लग रहा है कि वो ज़ॉम्बी वायरस ना डाल दे उसमें।
नहीं max भाई, ऐसा हो गया तब तो बहुत ही बुरी बात हो जाएगी। हल्क से ज्यादा बुरे तरीके से ज़ॉम्बी वायरस तो कोई भी नहीं फैलाने वाला।
वही तो, ऐसी की तैसी हो जाएगी।
हाँ यार तुम लोग एकदम सही कह रहे हो।
एक सेकंड, वो गया कहाँ पर है?
अरे सर वो अपनी मम्मी से मिलने गया होगा।
अरे नहीं तुम चुप रहो यार, मेरे को काम करने दो। वो यहाँ से अभी थोड़ा सा दूर है।
अरे सर वो अपनी गर्लफ्रेंड से मिलने गया होगा।
अरे तुम अपना मुंह बंद रख रहे हो कि नहीं? यहाँ पर इतना बड़ा मैटर हो रहा है और तुम्हें मजाक सूझ रहा है।
अरे डॉक्टर साहब आप मत बोलो, अब आप जाओ यहाँ से। आयरन मैन का दिमाग अभी बहुत गर्म है, आप फालतू में उसको मत गुस्सा दिलाओ।
अरे मैं तो बस सजेशन दे रहा था।
खैर तुम्हें पता भी है कुछ कि क्या हुआ यहाँ पर? शांति से जा रहे हो कि थप्पड़ मार के भगाया हम यहाँ से?
अरे थोड़ा सा रिलैक्स हो जाओ max भाई, इतना भी गुस्सा ठीक नहीं।
अरे डॉक्टर बातें कैसी कर रहा है यार तू, ये तो देख।
अरे सॉरी सॉरी जा रहा हूँ।
पता नहीं कहाँ कहाँ से आ जाते हैं। खैर खैर max, ये देखो मैंने लोकेशन निकाल ली है।
अरे ये हुई ना बात, जल्दी से दो यार मेरे, एक काम करो मेरे मैप में मार्क कर दो, मैं सीधा वहीं पहुंच जाता हूँ।
हाँ ठीक है चलो तुम दोनों जल्दी निकलो।
अरे पर हम तो गाड़ी लाए ही नहीं।
अरे गाड़ी तो मैं भी नहीं लाया।
एक काम करो, बाहर एक एरोप्लेन है उस पर बैठ के चले जाओ।
अरे पर उस एरोप्लेन की सीट फुल होंगी जहां तक मुझे पता है।
कोई नहीं तो छत पे बैठ के चले जाना, पर पहुंच जाओ।
अरे यार ठीक है। इसलिए गाइस हम लोग यहाँ पर आ रखे हैं अभी। लोकेशन तो यहीं की आई थी, लेकिन मेरे को लग नहीं रहा है यहाँ कहीं पर। एक सेकंड गाइस, सामने की ओर मेरे को एक पुरानी फैक्ट्री सी दिख रही है।
अरे max भाई इसी के अंदर होगा वो।
हाँ यार इन लोगों का ये जो नया वाला बेस है वो मैंने देखा भी नहीं है, इसलिए मुझे ढंग से आइडिया भी नहीं है कि कहाँ पर है। अरे भाई साहब यहाँ तो जाली लगी है। फिर तो गाइस मेरे को ऐसा शक हो रहा है कहीं यही तो नहीं है उनका बेस, क्योंकि यहाँ पर आसानी से घुसने का तरीका तो है नहीं बिल्कुल भी। अरे एक सेकंड, ये आयरन मैन का कॉल क्यों आया?
अरे max, मैं तुम्हें एक जरूरी बात बताना भूल गया। जिस जगह पे तुम गए हो मैंने देखा अभी, वो तो माउंट चिलियाड के काफी पास है।
हाँ यार माउंट चिलियाड के पास ही हूँ मैं, मतलब बहुत ज्यादा ही पास हूँ।
तो फिर एक काम करो, माउंट चिलियाड पे एक पेड़ उगता है, उसके पत्ते बहुत ज्यादा जरूरी है इस एंटीडोट को बनाने के लिए। डॉक्टर बैनर ने मुझे जितना बताया था मैंने उतना तुम्हें बता दिया है। तुम उस पेड़ के पत्ते जरूर से ले आना, और बाकी का अगर कोई सामान चाहिए होगा तो हम तुम्हें बता देंगे।
अरे ठीक है बता देना। गाइस इन्होंने तो एकदम शादी वाला नौकरी बना लिया, सामान मेरे को बता देंगे मैं बस ला के देता रहूं। खैर गाइस मैं अंदर तो आ चुका हूँ फाइनली, लेकिन मेरे को कोई भी नहीं दिख रहा।
max भाई थोड़ा संभल के चलो, पता चले कोई हमारे ऊपर पीछे से हमला कर दे।
अरे पीछे से कौन हमला कर रहा है? अरे भाई साहब एक सेकंड, ये क्या सीन था, ये कौन है? मेरे को तो गाइस इसके पैरों के नीचे दबा दिया इसने।
आंखें खोलो बे।
ये मैं कहाँ पर हूँ?
एक सेकंड,
तो तुम आखिरकार पहुंच ही गए हमारे अड्डे तक।
अरे छोड़ दो हमें।
अरे ये क्या shinchan, तुझे भी इन्होंने बांध के रख लिया अपने पास।
अरे बांधा तो आपको है, मुझे तो कैद किया है।
अरे मेरा वही मतलब है कहने का बेवकूफ।
कैसा लगा हम लोगों से मिलके?
हाँ बहुत दिनों बाद मिले।
उम्मीद है हल्क की हालत भी तुम्हें ठीक लग रही होगी।
एक सेकंड, तुमने हल्क के साथ क्या किया? हल्क तुम ठीक तो हो ना? गाइस पता नहीं क्यों हल्क को देख करके ऐसा लग रहा है जैसे वो बेहोश पड़ा है, और ये साइड में आकर ये क्या चीज है?
वही तो है तुम सभी की मौत का सामान। अब देखो क्या करते हैं हम। उस स्क्विड गेम की डॉल, मेरा मतलब है कि मेरी प्यारी गुड़िया। चलो मुझे बताओ कि हल्क के साथ क्या किया जाए। अरे सॉरी, मैं तो भूल ही गया था कि तुम बोल नहीं सकती। अरे वो बोल नहीं सकती पर मैं तो बोल सकता हूँ। मैं तो कह रहा हूँ हमारे प्लान को अंजाम देते हैं सीधा।
हाँ हमारा प्लान ही सक्सेसफुल होना चाहिए, उसके अलावा और कुछ नहीं।
ठीक है जैसा तुम लोग बोलो। अब देखो मैं करता क्या हूँ। सुनो स्क्विड गेम वाली डॉल, मेरा मतलब है कि मेरी प्यारी गुड़िया, तुम एक काम करो, जल्दी से एक ज़ॉम्बी लेकर के आओ।
एक मिनट, अब तुम मेरे को ज़ॉम्बी से कटवाने वाले हो क्या?
अरे max भाई मेरे को तो लग रहा है हमारे बीच में ज़ॉम्बी छोड़ देगा।
अरे भाई फिर पता नहीं क्या ही होगा।
अरे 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 मैं इतना भी बुरा नहीं हूँ, मैं तुम्हारे ऊपर ज़ॉम्बी नहीं फेरने वाला। वो तो जो मैंने मशीन बनाई है उसके अंदर जाएगा।
ये हुई ना बात, इस ज़ॉम्बी को देख करके लग रहा है कि इसके अंदर अच्छे से इन्फेक्शन फैला हुआ है। और अब इस मशीन को स्टार्ट कर देते हैं। सिलेंडर मैन, कर दो मशीन स्टार्ट।
जैसा तुम बोलो पेनी वाइस, ये लो।
वाह, ये हुई ना बात। अब बस हमें इंतजार करना है इस हल्क के अच्छे से ज़ॉम्बी में कन्वर्ट होने का।
एक मिनट, तुम हल्क को ज़ॉम्बी क्यों बना रहे हो और वो भी इस मशीन से?
खैर ये मेरी मजबूरी है। मैंने पहले हल्क के ऊपर ज़ॉम्बीज छोड़े, मतलब कि डॉक्टर बैनर के ऊपर, लेकिन डॉक्टर बैनर ने हल्क बन करके उन सारे ज़ॉम्बीज को मार डाला। यहाँ तक कि जिन ज़ॉम्बीज ने डॉक्टर बैनर को काटा, उनकी स्किन इतनी मजबूत है कि किसी ज़ॉम्बी के दांत उनके अंदर गड़े ही नहीं, और किसी बुलेट प्रूफ कवच की तरह वो बच गए ज़ॉम्बी वायरस से। लेकिन इस मशीन से वो नहीं बचने वाले।
बिल्कुल सही बोला, अब ये मशीन काम करने वाली है। ये देखो। अरे भाई साहब, ये क्या हो रहा है उस मशीन के अंदर?
उस मशीन के अंदर ज़ॉम्बी के खून की हवा बन रही है और वो हवा फिर सीधा हल्क की सांसों के अंदर जाएगी
और हल्क को भी बना देगी ज़ॉम्बी।
अरे max भाई, ये तो बहुत बुरा हो रहा है, आप कुछ कर क्यों नहीं रहे?
अरे shinchan, मेरे हाथ खुले होते ना तो इसका मुंह तोड़ के रख देता।
तुम टेंशन मत लो, तुम्हारे पीछे जो मशीन लगी है ये तुम्हारे हाथों को उस टाइम काट देगी जब हल्क बाहर निकलेगा, तो तुम अपनी जान बचा सकते हो हल्क से।
अरे भाई, ये तो मेरे को जान से ही मारने की बात कर रहा है गाइस सीधा।
अरे max भाई, आखिर अब होगा क्या?
अब तो बस मौत लिखी है हमारी।
अरे अभी तो मेरी शादी भी नहीं हुई और इतनी जल्दी मर जाऊंगा मैं। पता नहीं बेचारी दीदियों का क्या होगा मेरे जाने के बाद।
यहाँ हमारी जान जाने वाली और तेरे को शादी की पड़ी है उल्लू। अपना मुंह बंद रख थोड़ी देर के लिए और मेरे को सोचने दे ठंडे दिमाग से कि मैं आखिर करूंगा क्या, जैसी मेरी ये रस्सी खुलेगी तब।
अरे तुम कुछ नहीं कर पाओगे, जब हल्क ज़ॉम्बी बन चुका होगा तो क्या ही कर लोगे।
अरे वही तो, सब खत्म है अब तो max भाई।
तुम लोग बहुत मुंह चलाते हो।
अरे लगता है सारा का सारा खून निचुड़ गया।
ये हुई ना बात, लगता है अब हमारे जाने का टाइम आ गया है।
अरे पर हल्क को तो अभी तक कुछ हुआ ही नहीं।
अरे max भाई, ये कैसी गंदी आवाजें थी?
पाद वाद मारा है क्या तुमने?
पागल, यहाँ मेरी टट्टी निकलने वाली है, तेरे को पाद की पड़ी हुई है। अरे भाई साहब, अब ये क्या हो रहा है हल्के के साथ?
चलो हमारे जाने का टाइम आ गया, अब तुम लोग भुगतो जो होता है वो देखो। बाय बाय, मिलते हैं फिर से।
अरे पर ऐसे तो मत जाओ। अरे भाई साहब, ये तो चले गए। अब आखिर मैं करूंगा क्या? और ये तो लग रहा है जैसे कि फटने ही वाला है। एक सेकंड, मेरी ये खुल चुकी है गाइस, मेरी रस्सी खुल गई। इसका मतलब है कि
हल्क बाहर आने वाला है।
अरे भाई साहब दूर भागो। अरे भाई साहब, इसमें तो आग लग गई। एक सेकंड गाइस, ये मशीन तो टूट चुकी है, पर हल्क कहाँ पर चला गया? अरे भाई साहब गाइस, ये तो यहीं पर है।
अरे max भाई, इसकी शक्ल कैसी हो गई?
अरे shinchan पूरी शक्ल ज़ॉम्बी जैसी हो रखी है भाई, ये तो भाई पागल ही हो गया ऐसा लग रहा है।
अरे max भाई, मैं तो इसके आगे एक्टिंग कर रहा हूँ कि मैं मर चुका हूँ, तो ये मेरे को नहीं मारेगा।
मैं भी यही कर रहा हूँ।
अरे तुम लोग पागल तो नहीं हो ना? ये क्या हरकतें हैं भाई साहब, मेरे को भी यही करना चाहिए ऐसा लग रहा है। ये तो मुझे मार ही देगा गाइस। खैर ये कहाँ पर चला गया अब अब कहाँ चला गया ये?
अरे max भाई पीछे।
अरे यार shinchan इसने तो मार के रख दिया। अरे भाई साहब मेरा पेट छिल चुका है पूरा, गाइस खून ही खून बह चुका है, इससे दूर भागता हूँ। अरे भाई,
अरे max भाई आपकी हालत नहीं देखी जा रही मेरे से।
shinchan मैं क्या करूं, मेरे पास ताकत नहीं बची बिल्कुल भी, ना मेरे पास कोई सुपर पावर है मैं हल्क को ठीक कर सकूं। ये तो बहुत बुरा मार रहा है और ये मुझे भी ज़ॉम्बी बना देगा ऐसा लग रहा है। अरे मुझे छोड़ दो, मेरे को छोड़ दो। अरे भाई साहब कितना ही बुरा मार रहा है गाइस ये, इससे दूर भागता हूँ। अरे पत्थर मार रहा है गाइस, गाइस गलत सीन है गाइस, बहुत गलत सीन है। अरे भाई फिर से पत्थर मार रहा है। अरे कश्मीर से है क्या यार, कैसी बात कर रहा है यार तू, कम से कम पत्थर तो मत मार। अरे भाई साहब
सबको यही लग रहा था max को देख के कि अब max खत्म ही होने वाला है थोड़ी देर के अंदर, लेकिन तभी
अरे भाई साहब, अरे यार shinchan अब मेरे से और नहीं हो पाएगा, अब मेरे से और नहीं हो पाएगा बिल्कुल भी।
अरे max भाई आप ठीक तो हो ना?
बिल्कुल भी नहीं हूँ यार shinchan, ये तो मारे ही जा रहा है बस, फिर से पत्थर फेंक रहा है भाई साहब।
हल्क ज़ॉम्बी बनने के बाद तो जैसे पागल ही हो गया था, उसको कुछ समझ नहीं आ रहा था, बस वो max को पीटे जा रहा था। और अब max बस मरने ही वाला था और इतने में पेनीवाइज के गुंडे भी आ गए जो कि हल्क पे भी हमला कर रहे थे, लेकिन हल्क ने उन्हें भी नहीं छोड़ा। हल्क ने सब पे हमला किया।
खत्म हो गया लगता है मैं।
हल्क तब तक पेनीवाइज के गुंडों को पीटने लग गया और इधर max के साथ कुछ ऐसा हुआ जो कि उसकी जिंदगी को बदलने वाला था।
अरे max भाई आप ठीक तो हो ना?
अरे shinchan देख करके तो बिल्कुल भी नहीं लग रहा, इसकी शक्ल का तो भरता बन चुका है बिल्कुल। अरे ये क्या हो रहा है इसके साथ?
अरे रोशनी तो आसमान से आ रही है सीधा इनके ऊपर।
अरे पर ये आ किस ले रही है?
लगता है मुझे आना ही पड़ेगा अपने असली रूप में।
अरे max तुम्हारी आवाज को क्या हो गया?
max नहीं, मैं उसके अंदर कैद था काफी समय से, काफी दिनों बाद थोड़ा सा आजाद फील कर रहा हूँ।
अरे तुम max भाई के अंदर रह रहे थे क्या?
और नहीं तो क्या, जिस दिन उसे पंख मिले थे तुम्हें तो याद ही होगा।
हाँ मेरे को याद है, उन्हें पंख मिले थे।
उसी दिन मैं उसके अंदर आया था। काफी मुश्किल के बाद आज जाकर के बाहर निकला हूँ और अब सबकी ऐसी की तैसी करूंगा मैं।
अरे ये तो डेविल लग रहा है।
बिल्कुल सही पहचाना, मैं हूँ लूसीफर और मेरी ये आवाज थोड़ी डरावनी है तो एक काम करता हूँ,
थोड़ी सी नॉर्मल आवाज में बात करता हूँ। तो कैसे हो तुम shinchan? मुझे तो पहचान ही लिया होगा तुमने।
हाँ तुम तो लूसीफर हो सच में।
बिल्कुल सही पहचाना, शैतान का देवता, मतलब शैतानों का देवता, शैतानी का देवता, मतलब मेरा वही मतलब था कहने का, शैतानियों का देवता।
अरे पर तुम तो लोकी नहीं हो।
लोकी भी शैतानियों का देवता है, मैं भी शैतानियों का देवता हूँ, लेकिन मैं नर्क का राजा हूँ, द गॉड ऑफ हेल। और मैंने ये सुना है कि यहाँ पर बेचारे max की ऐसी की तैसी कर रहे हैं लोग। मैं अपने नर्क में कोई भी अच्छे आदमी को नहीं चाहता max जैसे, मुझे केवल बुरे लोग ही पसंद है क्योंकि उन्हें सजा देने में मजा आता है। और अगर मैं max को सजा दूंगा तो ये बहुत ही बुरा होगा, इसलिए मैं अब इन लोगों को सजा देने वाला हूँ। इधर आओ, तुम्हें पता भी है कि तुम किसके ऊपर हाथ उठा रहे हो। ये लो, ये खाओ।
अरे वाह ये हुई ना बात, तुम तो बहुत ज्यादा ताकतवर लग रहे हो।
इसे तो मैं ऐसी जला दूंगा, मेरे से जो भी टकराता है उसे मैं जला के रख देता हूँ। और अब मेरे सामने वो हल्क कहाँ चला गया? बड़ी हिम्मत थी ना उसमें, max को हाथ लगा रहा था।
लगता है आ गया। खैर कहाँ पर है? एक सेकंड, ये तो मेरे पे उड़ उड़ के हमला कर रहा है। इससे लड़ने में तो काफी ज्यादा मजा आएगा। ये देखो, ये रहा, ये ले, ये खा। अरे भाई, अरे भाई साहब, ये क्या हो रहा है? ये ले, ये भी ले और ये भी ले।
अरे ये क्या, तुमने तो हल्क को जान से ही मार दिया।
हाँ, मैंने उसके अंदर की आत्मा निकाल ली ताकि मैं उसे नरक ले जा सकूं अपने साथ।
अरे लेकिन हमें तो हल्क की जरूरत थी, इसके अंदर से क्या तुम केवल ज़ॉम्बी का वायरस नहीं निकाल सकते?
वो तो ये अपने आप ही निकाल देगा, आखिर ये हल्क है। मैं बस एक काम कर सकता हूँ कि इसे एक चैम्बर में बंद कर देता हूँ तब तक। जैसे ये ठीक होगा ये अपने आप छोटा हो जाएगा, और जैसे ही छोटा होगा तो अपने आप बाहर भी आ जाएगा।
हाँ ये हुई ना बात।
हाँ अब ठीक है ना ये।
अरे वाह, ये हुई ना बात, हल्क को बंद कर दिया।
मैं तो उस पेनीवाइज के बारे में सोच रहा हूँ, कितना बड़ा बेवकूफ है, उसने हल्क के अंदर ज़ॉम्बी वायरस डाला, जबकि उसे बात पता है कि हल्क रिकवर हो जाता है।
अरे उसे बात नहीं पता होगी तभी उसने डाला है, उसके जैसा बेवकूफ भूत हमने कहीं नहीं देखा। वैसे तुम उसे नर्क क्यों नहीं ले जाते अपने साथ?
मैं उसे नर्क तो ले जा सकता हूँ, लेकिन दिक्कत यह है कि उसे सजा मिली हुई है कि ना वो स्वर्ग में आ सकता है ना वो नर्क में, तभी तो वो भूत बन के भटक रहा है।
ओह ऐसी बात है क्या?
अरे वाह, ये तो खतरनाक ही सीन सुनने को मिला। वैसे max को हम ये बताए कि तुम आए थे।
अरे तुम क्या बताओगे, मैं ही उसे बता देता हूँ, पर उससे पहले थोड़ी अंगड़ाई ले लूँ जरा। एक सेकंड, थोड़े से पंख फैला लेते हैं बार बार। हाँ अब ठीक है। अरे max उठ जाओ अब जल्दी से।
अरे एक अरे एक सेकंड, ये मैं कहाँ पर हूँ और मैं एकदम मैं खड़ा कैसे हूँ? मैं सो क्यों नहीं रहा, मतलब मैं लेटा हुआ क्यों नहीं था?
अरे max भाई अपने आसपास तो देखो।
अपने आसपास? अरे भाई साहब ये पंख कहाँ से आ गए मेरे पास? मैं तो इन्हें कंट्रोल कर पा रहा हूँ, ये क्या सीन है?
अरे वो पंख मेरे हैं।
एक मिनट, ये किसकी आवाज है? वैनम जैसा कोई है क्या?
अरे वैनम नहीं है, यह है लूसीफर।
हाँ मैं हूँ लूसीफर, नर्क का राजा, तुम शायद जानते होगे मुझे।
अरे भाई साहब तुम मेरे अंदर क्या कर रहे हो?
जिस दिन तुम पंख लेके आए थे तो वो पंख भी दरअसल मेरे ही थे, पर वो तुम गलती से ले आए थे। लेकिन आज मुझे लगा कि तुम्हें मेरी जरूरत बहुत ज्यादा है, इसलिए मैंने तुम्हारी मदद करी अपने आप को तुम्हारे अंदर से बाहर निकाल के। और अब तुम टेंशन मत लेना, जो बुरे लोग हैं उन्हें अच्छे से सबक सिखाओ ताकि उनके नर्क में आने के बाद मैं उन्हें अच्छे से सजा दे सकूं। इसी में तो असली मजा है।
अरे भाई साहब ये हुई ना बात गाय, मेरे पास एक और पंख आ गए भाई। पहले मेरे पास नॉर्मल पंख थे लेकिन अब ये अपग्रेड हो गए हैं भाई साहब। कितना ही गलत सीन है गाइस, ये कितना ही गलत सीन है भाई, एकदम ही अलग लग रहा है भाई। इन वाले पंखों में तो एकदम चमगादड़ जैसा लग रहा हूँ मैं। खैर अब जल्दी से पंख हटाते हैं। खैर यार shinchan और chop मजा ही आ गया यार। यार मेरे को कुछ समझ नहीं आया लेकिन क्या क्या हो गया मेरे पीछे।
अरे बहुत कुछ हुआ है, तुमने इतने बुरे तरीके से मारा हल्क को, मजा ही आ गया देख के।
हाँ एक ही बार में खत्म।
वैसे उससे ज्यादा मजा तो आपको पिटते हुए देखने में आया था।
एक सेकंड, क्या कह रहा है तू?
अरे कुछ नहीं कह रहा, वो तो बस मैं ऐसे ही बोल रहा था, मुंह में मक्खी आ गई थी।
मैं मुंह में मक्खी आती तो बोलता है क्या कोई? ऐसी बात कर रहा है यार तू। खैर गाइस यहाँ पर हल्क को हमने कैद कर लिया है और ये हल्क ज़ॉम्बी बना रहेगा क्या अब?
अरे नहीं, थोड़ी देर में ठीक हो जाएगा क्योंकि अपने आप को ठीक कर सकता है हल्क।
अच्छा हाँ ये बात तो मैं भूल ही गया था। खैर अभी तक तो ठीक हुआ नहीं।
<clears throat> मैं यहाँ क्या कर रहा हूँ?
अरे हल्क तुम्हें देखने के लिए मेरी आंखें तरस गई थी, जल्दी से बाहर आओ।
हम यहाँ कर क्या रहे हैं max?
अरे कुछ नहीं कर रहे यार, हल्क तुम्हें बस किडनैप कर लिया था पेनीवाइज ने।
अरे हाँ मुझे याद है, मैं उसके ज़ॉम्बीज को पीट रहा था।
हाँ बहुत ही बुरे तरीके से पीट रही थी, लेकिन उसने तुम्हारे को ज़ॉम्बी बना दिया था।
हाँ पर उसके बाद खैर मैंने जैसे तैसे करके बचा लिया।
अरे आपने नहीं, लूसीफर ने,
अरे तो लूसीफर भी तो मैं ही था यार, कैसी बात कर रहा है यार तू यार। लूसीफर कोई अलग से थोड़ी आया था, मेरे ही शरीर में तो था वो। खैर गाइस बहुत ही खतरनाक लेवल के सीन होते जा रहे हैं। अब बस मेरे को एक काम करना, माउंट चिलियाड से एक पत्ता बोला था आयरन मैन ने, वो और हल्क को लेकर के पहुंच जाना। लेकिन गाइस
आप हमें कमेंट्स में जरूर से बताना।
कि आखिर इन घोस्ट कम्युनिटी वालों का क्या किया जाए।
हाँ गाइस आप कमेंट्स में अपने सजेशंस दे सकते हो कि आगे हमें क्या करना चाहिए सीरीज के अंदर, मतलब कि उन लोगों से बचने के लिए जो भी वो हरकतें करते हैं। और बाकी गाइस अगर आपको आज की वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, कमेंट्स में लिख देना max ओपी।
तो फिर हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।
अपना ध्यान रखना।
हाँ और max की तरह गंदी आवाजें निकाल के टट्टी बिल्कुल मत करना।
ए तू निकाल के करता होगा गंदी आवाजें।